एनम्टीवी को सब्सक्राइब करें प्रेस करें बेल आइकॉन और पाएं मुंबाई नाभी मुंबाई एवं बॉल्यूड की ताजा तरीन खबरें आर्बियो नाभी मुंबाई द्वारा SBI कर्मचारियों के लिए भव्व वैक्सिनेशन कैम का आयोजन सीबीडी बेलापूर में किया गया था ये कैम फॉर्टीज अस्पताल के माध्यम से आयोजित किया गया था बता दे कि कोवीड की महमारी में भी लोगों को दिकते ना हो इसलिए बैंक द्वारा अपनी सेवाई शुरू रखी गई थी महमारी के समय उनके द्वारा किये गए कारे के चलते बैंक कर्मियों को भी कोवीड योधा की उपादी दी गई है और उन्हें भी vaccination मिलना आवश्चक है इसी बात को ध्यान में रखते हुए इस camp का आयोजिक किया गया था जिसका उधाटन SBI के DGM ठाने जोन के अतुल राठी के हाथों संपन हुआ जहाँ पर उनके साथ RBO के RM कपिल गर्ग भी मौझूद थे तक्रीबन 9 चरनों में ये camp आयोजिक किया गया था जिसमें हर स्लोट में कोरोना के नियमों का पालन करते हुए तक्रीबन 270 लोगों को vaccine दिया गया खास बात तो ये रही कि vaccine केवल bank कर्मचारी ही नहीं बलकि उनके परिवार वाले एवन stakeholders को भी मुफ्त में दिया गया इस camp की अधिक जानकारी अतुल राठी ने दी आगे उन्होंने ये भी कहा कि इस vaccination drive के माध्यम से उन्होंने अपने कर्मचारियों को निडरता प्रदान करने की कोशिश की है तब से महामारी आई है तब से बैंक को ने कभी भी अपना काम करना बंद नहीं किया गवर्मेंट गाइड लाइन्स के इसाब से बैंक ने समय समय पर अपने निर्देश निकाले यह उन्हों बैंक कर्मचारी उनका पूर्ण रूप से पालन कर रहे है उन निर्देशों के पालन अनुसार हमारी बैंके पूरा समय खुली रही बले ही रिडियूस टाइम में खुली लेकिन वो ग्राहकों की संतुष्टी के लिए सर्विस करने के लिए हमेशा तत पर रहे यह वो मुषके लिए बहुत जरूरी है कि हमारे सारे फ्रंट लाइन वर्कर जिनको हम कोविट वारियर्स भी बोलते हैं उनका सब का वैक्सिनेशन हो जाए जिससे कि यदी कभी भी कोई समस्या हो तो समस्या का इंपक्ट कम हो जाए वैक्सिनेशन का एक सबसे बड़ा बेनिफिट यह है उसी पहल के चलते हम लोगों ने ये मिशन लिया है हमारी सर्किल अथारिटीज ने हमको गाइड किया है एडवाइज किया है एनेबल किया है कि हम अपने सारे स्टाफ मेंबर्स को किसी ना किसी तरीके से वैक्सिनेट बले ही वो टाइप हो बले ही वो गवर्मेंट अथारिटीज को रिक्वेस्ट करके हो और हमारे यहां जितने भी स्टाफ हैं 18 प्लस हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उनका वैक्सिनेशन हो जाए उससे डूल एडवांटेज है एक तो यह होता है कि जहां कस्टमर्स आ रहे है वो कस्टमर्स भी सिफ हुजाते हैं क्योंकि हमारा कस्टमर्स के साथ लेंदेन और आदान-पदान ख़तम नहीं हुआ है हमने वो सर्विसएज चालू रखी है तो इन कस्टमर्स की सेफटी के लिए भी जरूरी है कि हमारे साफ सारे स्टाफ मेंबर्स को बैक्सिनेट कर रे हम इतने customers हे मिल रहे हमारे जाथ कुछ हो सकता है तो निडरता हमने उनको इस vaccination camp के द्वारा प्रदान किया है हम ऐसे initiatives को और आगे भी करते रहेंगे हमारे और plans है vaccination मुझे लगता है government के support से vaccination जो है अब धीरे-धीरे vaccination की कमी दूर होती जाएगी और यह situation ease out होती जाएगी अदुल राठी ने ये भी कहा कि कोवीड के नियमों का पूरा बालन कर दे हुए करमचारी उनके परिवार के सदस्य एवं स्टेक होल्डर्स को यहां पर मुफ्त वैक्सिन दी गई है आज हम लोगोंने क्योंकि आज मैंने आपको बताया हमें कोवीड प्रोटोकॉल को फॉलो करना है तो हमने इसके लिए रूपरेखा बनाई और हमने यहां पर एक इंफ्रस्ट्रक्चर क्रियेट किया जिसमें हमने समस प्रोटोकॉल सेफ डिस्टंसिंग सोशल डिस्टंसिंग को एंशोर किया तो आज हमारे यहां 200 लोगों को हम लोग स्टाफ मेंबर्स और उनके फैमिली मेंबर्स को भी हमने इन्वाइट किया है जिसमें बुजर्ग भी शामिल है जिसमें उनके फैमिली मेंबर्स में उनके मदर, फादर और उनकी वाइफ भी शामिल है यह चार्ज झाल झाल